नमस्कार दोस्तों, री एजुकेशन प्लेटफॉर्म पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। और जैसा कि आप सभी लोगों को जानकारी है कि नीति निदेशक तत्वों पर तीन वीडियो लेक्चर बनाए जा चुके हैं, जिसमें हमने पहले लेक्चर के अंतर्गत नीति निदेशक तत्वों के अर्थ, परिभाषा, विशेषताएं और मौलिक अधिकार से अंतर इत्यादि को स्पष्ट किया था। दूसरे टॉपिक के अंतर्गत हम लोगों ने संवैधानिक प्रावधानों को देखा था और इसी तरीके से तीसरे टॉपिक के अंतर्गत जो भी सवाल मुख्य परीक्षा या इस तरीके से बनने की संभावनाएं होती हैं उस पर हम लोगों ने चर्चा किया था। अभी इस पे विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं में जो भी सवाल अब तक पूछे गए हैं हम उस पर यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जिससे आपको इस टॉपिक के अंतर्गत जो भी बहुआयामी प्रश्न बन सकते हैं उस पर एक समझ विकसित होगी। तो आइए हम लोग एक एक करके इन सवालों को देखते हैं। पहला सवाल है कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है राजनीतिक प्रजातंत्र को स्थापित करना, सामाजिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। आपको जैसा कि जानकारी है कि अनुच्छेद अड़तीस के खंड दो के अंतर्गत सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना की गई है और इसी तरीके से उनतालीस के अंतर्गत जिसमें विभिन्न प्रकार के आर्थिक मुद्दों को शामिल किया गया है उससे आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना की गई है। अर्थात यहाँ विकल्प संख्या डी, जिसमें सामाजिक और आर्थिक दोनों ही प्रकार के प्रजातंत्र को बताया गया है, विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर होगा। इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल पर आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों का उद्देश्य नहीं है। कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना यह एक उद्देश्य है, सामाजिक आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करना यह भी है, एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना यह इसका उद्देश्य नहीं है, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना यह उसका उद्देश्य है। तो इन वाक्यों में से जो गलत है वही इसका सही उत्तर, अर्थात विकल्प सी इसका सही उत्तर है, क्योंकि धार्मिक राज्य के बजाय भारत में मौलिक अधिकार के अंतर्गत हम लोगों ने यह चर्चा किया था कि राज्य व्यक्ति का, धर्म व्यक्ति का व्यक्तिगत मामला है, राज्य इसमें हस्तक्षेप नहीं करता है, इसीलिए भारत में एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना की गई है। अगले सवाल पर हम लोग आते हैं कि राज्य की नीति निदेशक तत्वों के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये देश के सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की व्याख्या करते हैं, ये सही है। इसी तरीके से इन तत्वों में अंतर्विष्ट उपबंध किसी न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय नहीं है, ये भी वाक्य सही है, अर्थात विकल्प सी यानी कि एक और दो दोनों इसमें सही होगा। इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल पर आते हैं, संविधान का कौन सा भाग कल्याणकारी राज्य का आदर्श घोषित करता है? तो इसमें बिना किसी डिस्कशन के राज्य की नीति निदेशक तत्व इसका सही उत्तर होगा। यद्यपि यदि नीति निदेशक तत्व विकल्प में नहीं है तो इसमें प्रस्तावना को भी शामिल किया जा सकता है, क्योंकि प्रस्तावना में भी पूरे शासन व्यवस्था के मूल को शामिल किया गया है। तो इस तरीके से इस सवाल का प्रथम दृष्टया जो उत्तर है वो राज्य की नीति निदेशक तत्व के रूप में आता है।
इसी तरीके से भारत ये संविधान में सम्मिलित नीति निदेशक तत्वों की प्रेरणा हमें कहाँ से प्राप्त होती है? यह आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। जब हम संविधान के स्रोत पर चर्चा कर रहे थे, संविधान के स्रोत के टॉपिक पर हम लोगों ने लेक्चर लिया था, तो उसमें इसकी डिटेल को शामिल किया गया था। इसी तरीके से हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं कि समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है। यह राज्य की नीति निदेशक सिद्धांतों का अंग है। विकल्प बी इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि हम लोग उनतालीस के विभिन्न प्रकार के ए बी सी डी के तरीके से जो उपबंध शामिल किए गए हैं उसमें उनतालीस डी के अंतर्गत इस तरीके की व्यवस्था की गई है कि पुरुष और स्त्री सभी लोगों को समान कार्य के लिए समान वेतन दिए जाने की व्यवस्था करने का उपबंध राज्य अपने सामर्थ्य के अंतर्गत करेगा। इसी तरीके से अगले सवाल पर आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य की नीति निदेशक तत्वों में निहित है? अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संदर्भ में संरक्षण ये नहीं है क्योंकि यह मौलिक अधिकार के अंतर्गत शामिल। प्राण और दैहिक स्वतंत्रता ये भी नहीं है क्योंकि यह अनुच्छेद इक्कीस के अंतर्गत मौलिक अधिकार है। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण अनुच्छेद तीस में है, ये भी नहीं है शामिल। और पुरुष और स्त्री दोनों को समान कार्य के लिए समान वेतन देने की बात कही गई। अभी पूर्व के प्रश्न में भी इसी तरीके की व्याख्या की गई, अर्थात इसका सही उत्तर डी होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो यह नीति निदेशक तत्व है और अनुच्छेद 40 के अंतर्गत हम लोगों ने देखा था कि राज्य के द्वारा इस तरीके के प्रयास किए जाने हैं और पंचायतों की व्यवस्था करना तथा उन्हें शक्ति प्रदान करना है जिससे वह एक स्वायत्तशासी संस्था के रूप में स्थापित हो सकें तथा लोकतांत्रिक शासन प्रणाली के अंतर्गत जन भागीदारी और प्रशासन में लोगों की जो है भागीदारी को सुनिश्चित कर सकें। इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि निम्नलिखित सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायतों का गठन इसमें किया गया है, अभी पूर्व के सवाल में देखा गया। अनुच्छेद 41 में काम, शिक्षा, बीमारी, बेगारी और बुढ़ापे में लोक सहायता करने की बात अनुच्छेद 41 में की गई है, तो ये भी बी का दो से मिलान सही है। इसी तरीके से अनुच्छेद 44 समान नागरिक संहिता, ये सी तीन से सही है। और 48 में कृषि एवं पशुपालन के आधुनिकीकरण तथा उन्हें वैज्ञानिक ढंग से करने का प्रयास राज्य के द्वारा किया जाएगा, 48 के अंतर्गत सी पे किया गया है, अर्थात इसमें ए बी सी डी विकल्प संख्या इसका एक सही होगा।
इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि मनरेगा दर अर्ह परिवार के कम से कम एक सदस्य को वर्ष में सौ दिन का रोजगार दिलाने का प्रावधान करता है। सौ दिन का रोजगार दिलाने का प्रावधान करता है। हम अब दूसरे वाक्य की तरफ बढ़ते हैं कि रोजगार का अधिकार संविधान के भाग तीन में प्राविधानित है। अब रोजगार का अधिकार ये देखना है कि ये नीति निदेशक तत्वों में शामिल है, जो कि भाग तीन नहीं बल्कि भाग चार के अंतर्गत जो है वो लिखित है, अर्थात यह वाक्य गलत है। यहाँ पर एक बात ये ध्यान में रखना है ऐसे सवालों के उत्तर में जो कि पीसीएस की परीक्षा में अक्सर पूछे जा रहे हैं कि अगर दो वाक्य इस तरीके से दिए गए हैं और एक वाक्य गलत है तो निश्चित तौर पर दूसरा वाक्य इसमें सही ही होगा, क्योंकि दोनों वाक्यों के गलत होने का कोई विकल्प इसमें नहीं है। और यदि आर इसमें गलत है तो निश्चित तौर पर ए इसमें सही होगा, अर्थात विकल्प सी इसका सही उत्तर होगा। इसमें भी किसी तरीके के विश्लेषण की आवश्यकता नहीं है। यदि दोनों वाक्य सही होते तो हमें ये देखना होता कि दूसरा पहले की व्याख्या कर रहा है या नहीं, और उसमें ए और बी में कोई एक सही होता। लेकिन यदि ऐसे सवालों में एक वाक्य गलत हो जाता है तो निश्चित तौर पर दूसरा वाक्य सही ही होगा, और ऐसे सवालों में किसी भी प्रकार के विश्लेषण और दिमाग लगाने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है। इसमें विकल्प डी सही होगा। और जब हम पूर्व के लेक्चर में संवैधानिक प्रावधानों पर चर्चा कर रहे थे तो इक्यावन के अंतर्गत ये चीज़ बताया गया, अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा से संबंधित विषयों को अनुच्छेद इक्यावन के अंतर्गत शामिल किया गया है। इसी तरीके से अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन के द्वारा नीति निदेशक तत्वों को नहीं जोड़ा गया है। तो इस सवाल का उत्तर है शोषण से बच्चों एवं वयस्कों की सुरक्षा, यह इससे नहीं जोड़ा गया है, जबकि समान न्याय एवं निःशुल्क विधिक सहायता यह अनुच्छेद उनतालीस का के अंतर्गत है। इसी तरीके से तैंतालीस का और अड़तालीस का, ये तीन अनुच्छेद हैं जिसे बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से भारतीय संविधान के भाग चार के अंतर्गत जोड़ा गया है। इसमें शोषण से बच्चों और वयस्कों की सुरक्षा इत्यादि पर बात नहीं कही गई है। यह अनुच्छेद उनतालीस के अंतर्गत पूर्व में ही मौलिक रूप से भारतीय संविधान में शामिल था। इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि संविधान निम्न में से किसके शोषण के विरुद्ध अधिकार स्वीकृत करता है? बच्चों के, स्त्रियों के, जनजातियों के और दलितों के। तो यहाँ पर दलित ये नहीं होगा क्योंकि दलितों के संदर्भ में भारतीय संविधान में कोई व्याख्या और कोई विश्लेषण प्रावधान नहीं किया गया है। बच्चों के संदर्भ में और स्त्रियों के संदर्भ में अनुच्छेद उनतालीस के ई सेक्शन में और इसी तरीके से जनजातियों के लिए अनुच्छेद छियालीस के अंतर्गत, जिसमें विशेष प्रकार के प्रावधान, विशेष वर्ग के लिए प्रावधान के रूप में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों को शैक्षणिक और आर्थिक हितों पर बल देने तथा उन्हें किसी भी प्रकार के सामाजिक शोषण से न्याय दिलाने की बात कही गई है। इसलिए इस सवाल का उत्तर एक, दो और तीन यानी कि विकल्प संख्या सी सही उत्तर के रूप में होगा। इसी तरीके से हम लोग अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निदेशक तत्व नहीं है? मद्य निषेध, गो संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण और चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा। निश्चित तौर पर यह पूर्व में अनुच्छेद 45 में शामिल था, जिसे छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के माध्यम से निरसित कर दिया गया है, डिलीट कर दिया गया है और इसे अनुच्छेद 21 का के अंतर्गत मौलिक अधिकार के रूप में शामिल किया गया है, अर्थात विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत किस प्रकार से मौलिक अधिकारों से भिन्न हैं। तो इसके संदर्भ में हम विकल्पों को देखते हैं कि पूर्वोक्त केंद्रीय सरकार के लिए हैं और उपरोक्त राज्यों के लिए हैं। पूर्वोक्त संविधान का अंश नहीं है जबकि उपरोक्त है। निदेशक सिद्धांत परिवर्तनीय नहीं है जबकि मौलिक अधिकार परिवर्तनीय है। निश्चित तौर पर इसका उत्तर सी होगा, क्योंकि हम मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए न्यायालय जा सकते हैं, जबकि नीति निदेशक तत्वों को लागू करने के लिए हम लोग न्यायालय नहीं जा सकते हैं। ये राज्य के सामर्थ्य और संसाधन पर निर्भर करता है और समय-समय पर राज्य के द्वारा इसको क्रियान्वित किया जाता रहता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से राज्य के नीति निदेशक तत्वों में शामिल है? मानव के दुर्व्यापार, बेगार और इसी तरीके से लिया गया बलात् श्रम, यह अनुच्छेद तेईस के अंतर्गत मौलिक अधिकार अर्थात यह नहीं है। इसी तरीके से मादक पेय और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के औषधीय प्रयोजनों से भिन्न उपभोग पर प्रतिबंध लगाया गया है, यह सही विकल्प है। और इस तरीके का प्रावधान अनुच्छेद सैंतालीस के अंतर्गत है, जिसमें कहा गया है कि राज्य लोगों के जीवन स्तर को सुधारने के लिए प्रयास करेगा। राज्य लोगों के जो है जीवन स्तर को सुधारने का प्रयास करेगा तथा मादक द्रव्यों और इसी तरीके से जो भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियाँ हैं उनके उपभोग और बिक्री पर प्रतिबंध लगाएगा। अर्थात विकल्प संख्या दो इसमें केवल दो सही है, क्योंकि इसमें निदेशक तत्वों के है की बात कही गई। अगर इसी सवाल में थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया जाए कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के नीति निदेशक तत्वों में शामिल नहीं है, तो इसका विकल्प में उत्तर केवल एक हो जाएगा। तो इस तरीके से प्रश्नों को पढ़ने के दौरान इस बात को भी ध्यान में रखना आवश्यक है कि कौन से हैं और कौन से नहीं हैं। पहले तो हमें प्रश्नों को पढ़ते समय ये चीज़ ध्यान देना होगा और दूसरे नंबर पर हमें सभी विकल्पों को ध्यान में रखना है और उन विकल्पों में से सर्वोत्तम क्या है हमें इसे उत्तर के रूप में चयनित करना है।
अगले सवाल पर हम लोग आते हैं कि निदेशक तत्व क्या है। इसके पूर्व में जब हम लोग मौलिक अधिकार पर चर्चा कर रहे थे या मौलिक अधिकारों पर आधारित सवालों को देख रहे थे, तो वहाँ पर भी यह सवाल आया था और वहाँ उत्तर इसका वाद योग्य हुआ था, क्योंकि न्यायालय के द्वारा हम परिवर्तनीय उसको बना सकते हैं और न्यायालय में जब जाते हैं तो वाद दायर करते हैं, लेकिन निदेशक तत्वों के संदर्भ में नहीं कर सकते हैं, इसलिए यह अवाद योग्य स्थिति बनाता है और इसका उत्तर विकल्प बी होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि नीति निदेशक तत्वों में सम्मिलित है। राज्य देश के पर्यावरण के संरक्षण तथा संवर्धन का प्रयास करेगा। पर्यावरण संरक्षण और संवर्धन का बात करेगा, ये अनुच्छेद 48 के अंतर्गत इसे शामिल किया गया है, तो निश्चित तौर पर यह वाक्य सही होगा। और चूंकि इस तरीके का जो है विकल्प दिया गया है जिसमें एक ही वाक्य सही हो सकता है, अर्थात इसका उत्तर एक सही होगा। लेकिन हमें फिर भी अन्य सभी विकल्पों को देखना होगा, क्योंकि कई बार परीक्षा में ऐसा भी हो सकता है कि एक विकल्प में दो उत्तर सही होते हैं और उन्हें हमें उसमें से सर्वोत्तम वाक्य को विकल्प के उत्तर के रूप में चयन करना होता है। तो ऐसी स्थिति में हम सभी विकल्पों को जरूर देखेंगे कि राज्य किसी व्यक्ति को कानून के समक्ष समानता से मना नहीं कर सकता। अनुच्छेद 14 के अंतर्गत इसका वर्णन, यानी कि मौलिक अधिकार, राज्य किसी व्यक्ति को उसके धर्म, कुल, जात, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। अनुच्छेद 15 के अंतर्गत इस तरीके का जो है प्रावधान है। अस्पृश्यता का अनुच्छेद 17 के अंतर्गत इस तरीके की व्यवस्था की गई है। अर्थात इसमें बिना किसी दुविधा के इस सवाल का सही उत्तर विकल्प ए होगा। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में निम्नलिखित में से किसके बारे में संविधान शांत है? कर्मकारों के लिए निर्वाह मजदूरी अनुच्छेद 43 के अंतर्गत व्यवस्था की गई। गरीबों को निःशुल्क विधिक सहायता की इसमें बात की गई उनतालीस का के अंतर्गत। बालकों की प्रारंभिक शिक्षा जब तक वह छह वर्ष की आयु न प्राप्त कर लें। जाहिर सी बात है कि अनुच्छेद 45 में छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा बनाया गया है प्रावधान की जीरो से छः वर्ष की आयु के बच्चों के संरक्षण और शिक्षा के लिए व्यवस्था किया जाएगा। अर्थात इसमें प्रौढ़ शिक्षा की बात नहीं आती है और जो नहीं है वही संविधान में शांत के रूप में पूछा गया है और उत्तर के रूप में वही विकल्प सही होगा। निम्नलिखित में से अगले सवाल पर हम लोग आते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निदेशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया है। बाद में हम जो लेक्चर इस पर टॉपिक पर लिए थे तो उस दौरान भी हम लोगों ने चर्चा किया था कि बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से तैंतालीस का, अड़तालीस का और उनतालीस का जोड़ा गया है। तो इस तरीके से उनतालीस का में ये बात कही गई है कि निःशुल्क विधिक सहायता, निःशुल्क और समान रूप से विधिक विधिक सहायता या कानूनी सहायता दी जाएगी, अर्थात इसका उत्तर विकल्प सी होगा। तो इस तरीके से इस सवाल का सही उत्तर यह है। जबकि चवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से भी लोगों में असमानता को कम करने के लिए आर्टिकल तो नहीं लेकिन खंड के रूप में जोड़ा गया है अड़तीस दो, लेकिन यहाँ पर वो विकल्प नहीं है, इसलिए हम उस पर चर्चा नहीं करेंगे। तो अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं कि इनमें से कौन राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है। मद्य निषेध, ये तो शामिल है, इसलिए इस ये उत्तर सही नहीं होगा। काम का अधिकार ये भी शामिल है, नहीं होगा। समान कार्य हेतु समान वेतन ये भी शामिल है तो नहीं होगा। सूचना का अधिकार ये शामिल नहीं होगा। और विकल्प में क्या कहा है कि कौन शामिल नहीं है, और जो नहीं है वही इसका सही उत्तर होगा, अर्थात विकल्प डी इसका सही उत्तर होगा। हम लोग अगले सवाल की तरफ यहाँ पर बढ़ते हैं और निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं? समान नागरिक संहिता, जाहिर सी बात है अनुच्छेद चौवालीस में है तो यह निदेशक तत्व शामिल है। और चूंकि ऐसा विकल्प है जिसमें कूट नहीं है, केवल एक ही वाक्य है जो विकल्प के रूप में सही हो सकता है, तो इसका उत्तर एक होगा। लेकिन हमने पूर्व में भी बताया कि सभी विकल्पों को पढ़ना जरूरी है क्योंकि हमें सर्वोत्तम विकल्प की तलाश करना है। प्रेस की स्वतंत्रता अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत है, ये हो नहीं सकता। धर्म की स्वतंत्रता अनुच्छेद पच्चीस से अट्ठाईस में है, ये होने से विधि के समक्ष समानता चौबीस में है, तो ये हो नहीं सकता। अर्थात सही उत्तर इसका ए है क्योंकि नीति निदेशक तत्व पूछा गया है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के विषयों की पहचान कीजिए। नीति निदेशक तत्व मद्य निषेध, जाहिर सी बात है कि यह अनुच्छेद सैंतालीस के अंतर्गत कहा गया है, जिसमें लोगों के जीवन स्तर और पोषाहार स्तर को उठाने की बात कही गई। फैक्ट्रियों एवं खानों में बाल श्रम निषेध, यह निदेशक तत्व नहीं है क्योंकि यह अनुच्छेद 24 के अंतर्गत 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को किसी खान या परिसंकटमय स्थिति में नियोजित करने से मना किया गया है, तो यह नहीं होगा। बेकार और बलात् श्रम तथा इसी तरीके से लिए गए अन्य श्रम को निषिद्ध घोषित किया जाता है अनुच्छेद 30 के अंतर्गत, यह भी नहीं है। अस्पृश्यता का अंत, यह भी नहीं होगा क्योंकि यह अनुच्छेद 17 के अंतर्गत मौलिक अधिकार है, अर्थात केवल एक सही होगा, ऐसा विकल्प जिसमें केवल एक यानी कि सी इसका जो है सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधा अनुसार कहा जाएगा। यह एक तथ्यात्मक स्थिति है और पूर्व में लेक्चर के दौरान हमने कुछ वाक्यों की चर्चा किया था जिसमें ये बताया गया है कि उन लोगों ने इन नीति निदेशक तत्वों के संवैधानिक प्रावधान पर क्या अपने विचार व्यक्त किए हैं, और उन्होंने अपना विचार इस तरीके से व्यक्त किया है कि चूंकि राज्य के द्वारा भविष्य में इसको किया जाएगा वह उसकी इच्छा पर निर्भर है, उसके सामर्थ्य पर निर्भर है। इसीलिए इसमें कहा गया है कि राज्य की नीति निदेशक तत्व तो ऐसे चेक हैं जो बैंक सुविधा अनुसार प्राप्त करेगा। जैसे बैंक की, की तुलना यहाँ पर राज्य से कर दी गई है कि अगर एक चेक की व्यवस्था हो और बैंक चाहे तो दे या ना दे, उसी तरीके से राज्य के लिए नीति निदेशक तत्व है कि वो उसे लागू करे या ना करे। तो इस तरीके की बात जो है के टी शाह के द्वारा कहा गया है और के एम मुंशी ने इसे आकांक्षाओं का घोषणा पत्र कहा है तथा इसी तरीके से नसरुद्दीन के द्वारा इसे नौ वर्ष के प्रस्ताव के रूप में भी बताया गया है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत के संविधान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
मूल अधिकार, मूल कर्तव्य, राज्य के नीति निदेशक तत्व। अब हम इसकी व्याख्या पढ़ते हैं, जिसमें ये लिखा गया है कि भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किए गए राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम भारत के संविधान के उपर्युक्त उपबंधों में से कौन से पूरे होते हैं। यानी कि भारत में उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था। इसके अंतर्गत लोगों को पेंशन दिए जाते थे। परिवार कल्याण के लिए जो है अगर मुखिया की मृत्यु हो जाती थी तो उसके परिवार को परिवार लाभ योजना से आच्छादित किया जाता था। तो जाहिर सी बात है कि इस तरीके की जो व्यवस्थाएं हैं वो मौलिक कर्तव्यों में नहीं शामिल होता, क्योंकि मौलिक कर्तव्य तो व्यक्ति के द्वारा जो है अपेक्षा किए जाते हैं। इसी तरीके से मूल अधिकार में व्यक्ति व्यक्तियों को सुविधा प्राप्त होता है। केवल राज्य के नीति निदेशक तत्व ही एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें राज्य के द्वारा कुछ किया जाता है, अर्थात इसका उत्तर वाक्य तीन सही होगा और वाक्य तीन विकल्प बी में है, अर्थात इसका सही उत्तर विकल्प बी होगा। तो इस तरीके से आज के इस लेक्चर के अंतर्गत हम लोगों ने नीति निदेशक तत्व के टॉपिक पर विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं में जो भी सवाल पूछे गए हैं उस पर चर्चा किए और आपने देखा कि लेक्चर को पूरा करने के बाद जो भी स्थिति बनती है उससे किसी भी कैंडिडेट में इतनी समझ विकसित हो जाएगी कि उसे ऐसे सवालों को परीक्षा में सॉल्व करने में किसी भी तरीके की समस्या नहीं होगी। वो बहुत ही आसानी से और सहज ढंग से इन सवालों का उत्तर दे पाने में सफल होगा। तो इस तरीके से नीति निदेशक तत्वों पर आधारित तीनों ही वीडियो लेक्चर को देखने के बाद इस टॉपिक को हल करने से आपकी बहुआयामी समझ ही केवल विकसित नहीं होगी, बल्कि इस टॉपिक के बारे में एक बेहतर आत्मविश्वास भी विकसित होगा, जो कि परीक्षा में आपको प्रश्नों को हल करने में मदद करेगा। तो आज का ये लेक्चर बस यहीं तक है। अगले लेक्चर में हम लोग अगले टॉपिक से संबंधित विभिन्न प्रकार के सवालों को लेकर के आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।